हाय, नमस्कार, प्रणाम। रेडियो सिटी 91.1 एफएम से मैं हूँ आरजे बरखा और ज़्यादा कुछ तो ये नहीं कहूँगी कि पूरा ज्ञान का भंडार है, मुझे बहुत कुछ पता है, लेकिन जितना पता है उसी हिसाब से मैं आज आपको एक बात बताना चाहती हूँ। बहुत सारे लोग मेरे फेसबुक मैसेंजर पे सवाल करते हैं कि मैडम रेडियो जॉकी कैसे बना जाए, हम क्या करें कि हम आरजे बन सकते हैं। तो सवाल यही है कि आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। पहले तो आप स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई दिल लगा के करो। आप अगर इंटरमीडिएट पास आउट हो तो आप आरजे के लिए क्वालिफाई कर सकते हो, आप बात कर सकते हो। लेकिन इस दरमियान आपकी, बहुत सारे लोग मास कम्युनिकेशन की बात करते हैं। देखो भाई, ज्ञान का ना कोई कमी नहीं है। आपके पास जितनी जितनी बातें होंगी, जितना नॉलेज होगा, आप उतने अच्छे खिलाड़ी बन सकते हो, जो भी अपने करियर की राह में आपने अपने लिए जो सफ़र चुना है उस उस सफ़र में। तो आपको तो एक आपके बोली विचार पे पकड़ होनी चाहिए। दुनिया में बहुत टेंशन है, बहुत फ्रस्ट्रेशन है यार, तो एक आरजे को थोड़ा खुशनुमा रहना चाहिए। क्या आप पॉजिटिविटी दिखा सकते हो? आप ऐसा क्या बोल सकते हो कि आप किसी को कनेक्ट कर सकते हो, किसी के दिल को छू सकते हो? जब मैंने शुरू शुरू में आ, जब मैं रेडियो जॉकी बनी थी, अप्रैल 2009 वाज द टाइम जब मैंने पहली बार इस, मतलब यहाँ तो नहीं, कोई और कंपनी थी, रांची झारखंड की बात करी हूँ, रेडियो धूम, वहाँ मैंने आरजे की पहली बार ये कुर्सी पकड़ी थी। और जब पहली बार ऐसे माइक हाथ लगा था तो मुझे मेरे सर ने बताया था, जो मेरे सीनियर थे, संजीव कुमार सिंह जी, कि बेटा देख, ये रेडियो एक बंद डब्बा है, है ना? रेडियो में हम दिखते नहीं, रेडियो में हमारा चेहरा नहीं दिखता। एक बंद डब्बे से तेरी आवाज़ कैसे किसी को रोक सकती है कि मुझे सुनो, मुझे पहचानो, वो बात तुम में होनी चाहिए। तो ये आप हमेशा ध्यान दीजिएगा कि रेडियो का, अब तो चलो ठीक है, वीडियोस हम बनाते हैं, आपसे कनेक्ट करते हैं, लेकिन जब टाइम था कि जब डिजिटली हम उतने एक्टिव नहीं थे, तो बस हमें एक बंद डब्बे से आपसे दोस्ती करनी होती थी। तो वो कैपेसिटी होनी चाहिए, एक बंद डब्बे के अंदर से आप बोलो और आपकी बात कोई और सुन ले, वो आपकी बात में ताकत होनी चाहिए। दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये कि आज के डेट में लोग अपने माँ पिताजी का नहीं सुनते हैं, आपको क्यों सुनेंगे? Why you? तो आपको ऐसी अच्छी बातें बोलनी पड़ेंगी, आपको उनके काम की ऐसी बातें बोलनी पड़ेंगी कि वो मजबूर हो जाएं आपको सुनने के लिए। तो ये सारे क्वालिटीज़ आप खुद में डालते जाइए, खुद में अच्छी अच्छी बातें करना सीखिए। थोड़ा जैसे कहते हैं ना, आप चार तरीके से अगर आपने अपना काम कर लिया तो बहुत सही होता है। हमारे यहाँ फॉर्मूला होता है, या तो किसी को इमोशनली कनेक्ट कर लो आप अपनी बातों से, या तो किसी के ईक्यू को टच कर लो, इमोशनल क्वोशेंट उसको कहते हैं, या तो आपकी इन्फॉर्मेशन इतनी तगड़ी होनी चाहिए कि वो अरे अरे वॉल्यूम बढ़ा, कार में जा रहे हो और आप कुछ बोल रहे हो और वो वॉल्यूम बढ़ा के सुन ले, या तो ह्यूमर होना चाहिए, या तो आपकी बात को सुनकर वो हंस पड़े, या फिर आपकी बातों में कनेक्टिविटी होनी चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को आप ध्यान दो, इन सारी चीज़ों को अपनी बातों में लाओ। दूसरी बात कि अगर आपको लगता है आपके अल्फाज क्लियर नहीं है तो आप पढ़िए, आप न्यूज़पेपर पढ़िए, जो स्टार्टर्स हैं उनको मैं यही बोलूँगी कि अखबार लीजिए, हालाँकि यहाँ पे पेपर नहीं है, पेपर लीजिए और ज़ोर ज़ोर से पढ़िए। और कैसे पढ़ते हैं आप? आईने के सामने खुद को देखिए, चिल्ला चिल्ला के पढ़िए, अंदाज में पढ़िए, जिस अंदाज में वो न्यूज़ जो आर्टिकल जिस तरीके से लिखी गई है उस अंदाज में पढ़िए और आईने में खुद को देखिए कि आप किस तरीके से पढ़ रहे हैं। आप एक ही टॉपिक को पाँच बार पढ़िए, छठे बार देखिए क्या फ्लुएंसी, क्या फ्लो आता है। तो ये बड़ा ज़रूरी है, आप पढ़िए, आप खुद पे ध्यान दीजिए, खुद में हर रोज़ नई नई चीज़ें सीखिए। कोई एक इन्फॉर्मेशन आती है, चाहे वो बॉलीवुड की हो या इधर उधर की हो या अपने शहर की हो, तो आप उसको कैसे प्रेजेंट करते हैं, क्योंकि समाचार जो है, न्यूज़ जो है, हर जगह है, हर दूसरे तीसरे जगह पे इंफॉर्मेशन पड़ी हुई है। आपके न्यूज़ को प्रेजेंट करने का तरीका कैसा होता है, ये मायने रखता है। तो ये छोटी छोटी सी बातें हैं, डिक्शन, जैसे सड़क को सड़क ही बोलना, श, शहर को शहर नहीं बोलना, ये छोटी छोटी सी चीज़ें आपको खुद को करेक्ट करनी होंगी। और ये सारी चीज़ें, इनफैक्ट मैं मेरे यहाँ एक इंटर्न आया था जिसको मैं ट्रेन कर रही थी, तो उसको श स र ड़ में बड़ी प्रॉब्लम थी। तो मैंने उसको ये बोला था, बेटा तू क ख ग घ सुन, हेडफोन लगा और क ख ग घ सुन, क ख ग घ अंग च छ ज झ इ, और उसके साथ बोल, तेरे अल्फाज क्लियर हो जाएँगे अगर तू एग्जैक्टली जैसे क ख ग घ बोला हो वैसे तुम बोल लोगे तो। एंड चौथी बात, लगता है यार मुझे अंग्रेजी नहीं आती है तो मैं आरजे नहीं बन सकता हूँ। हिंदुस्तान में रहते हैं सर, भारतीय हैं आप, मेरी भी अंग्रेजी बहुत तगड़ी नहीं है, काम चलाओ, लोग बोलते हैं समझ लेती हूँ, एक दो सेंटेंस बोलना होता है बोल लेती हूँ, बट that doesn't mean कि आप आरजे नहीं बन सकते हो। हम हिंदुस्तान में रहते हैं, आप अच्छी बातें बोलिए, अच्छी हिंदी बोलिए, लोग आपको welcome करेंगे, आपको आपके इनफैक्ट एक इंटरव्यू मैंने लिया था हिंदी दिवस पे, शंभू शेखर जी का, कवि जी का, उन्होंने कहा था कि अगर आप अंग्रेजी में हाय हेलो करते हैं, दो मिनट के लिए लोग आपको मुड़ मुड़ के देखेंगे, लेकिन अगर आप अच्छी हिंदी में बात करेंगे लोग आपको मुड़ के भी देखेंगे बार बार और आपकी रिस्पेक्ट भी करेंगे। तो ये बात नहीं है। चौथी बात, कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है। कॉन्फिडेंस, पांचवी बात, मे बी मैं ये वाले गिनती में गड़बड़ हो जाऊं, बट मेन आप कॉन्फिडेंस समझना, confidence is very much important. अच्छे से बात करिए और थोड़ा सा अपने अंदर के बच्चे को जगाए रखिए। एक आरजे बनने के लिए बड़ा ज़रूरी है। जब तक आपके मन में क्वेश्चंस नहीं आएंगे, आप किसी से क्या बात करोगे, आप किसी से क्या सवाल पूछोगे, वही फॉर्मल जो हर जगह मिलता है। तो आपके मन में क्वेश्चंस आने चाहिए। बच्चा कितना ऊटपटांग सवाल करता है ना, मम्मा बारिश कैसे होती है, मम्मा ये कैसे होता है, माचिस कैसे जलती है। तो अपने अंदर के बच्चे को जगाए रखिए, खुश मिजाज रहिए और बस छोटी छोटी सी बातें हैं। और इंटरव्यू जब भी आप देने जाएं तो एक स्माइल के साथ, कहते हैं स्माइल जो है इंसान का सबसे बड़ा गहना होता है, तो अपने इस गहने को हमेशा पहन के रखें, चाहे आरजे बनिए आप या कोई भी कोई भी करियर चुनिए। एक डॉक्टर साहब को भी देख कर ना जब वो मुस्कुराते हैं आधी बीमारी हमारी कम हो जाती है। तो स्माइल का गहना ओढ़े रखिए और मन से पढ़िए, बस एक सुनहरा भविष्य, एक सुनहरा फील्ड आपके welcome को तैयार है। और कोई डाउट हो तो मुझे कॉल ज़रूर करिए। <laughs> कॉल कैसे करेंगे, यहाँ पे मैसेज कीजिए, फिर मैं बातें बताऊंगी आपको। रेडियो सिटी 91.1 एफएम सुनते जाइए, रग रग में दौड़े पटना।